नमस्ते फ्रेंड्स, Gardening with Vandana में आपका स्वागत है। और आज जो मैं आपको गुलाब में करके दिखाने वाली हूँ वो है ट्रिमिंग। वैसे तो प्रुनिंग कहते हैं या डेड हेडिंग कह सकते हैं। प्रुनिंग एक हार्ड प्रुनिंग होती है जो कि हम अक्टूबर नवंबर में करते हैं, तो वो तो पूरी मैंने आपको करके दिखाई है, उस पर वीडियो भी बनाई थी। और उसके बाद की जो ग्रोथ है वो आप फ्रेंड समय समय पे आपको दिखाती ही रहती हूँ कि गुलाब में क्या चल रहा है और कितने अच्छे फूल आ रहे हैं। तो ये विंटर का टाइम होता है गुलाब में अच्छे फूल पाने का, और इसमें क्या-क्या सावधानियाँ हम बरतते हैं, तो उसमें ये प्रुनिंग या डेड हेडिंग जिसे हम कह सकते हैं वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जब एक बार गुलाब में फूल आ जाते हैं तो उनकी डेड हेडिंग की जाती है। तो उस डेड हेडिंग में क्या-क्या सावधानियाँ हम बरत सकते हैं उसी के बारे में आज बताएंगे। और ये रेड कलर का गुलाब देखिए कितना सुंदर इसमें फूल खिल के आया है। ये इसकी ओपनिंग है और जब ये पूरी तरह से खिल चुका गुलाब है, ये देखिए बहुत प्यारा ये कलर है। तो इसकी डेड हेडिंग ज़रूरी होती है और इसके बाद इसमें कुछ हम fertilizer देंगे, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो प्रुनिंग इस तरह के जैसे ये फूल सूख चुके हैं और लगभग ये भी फूल समाप्त ही हो चुका है, तो इसको हम हमेशा जब कट करते रहेंगे तो नीचे से ब्रांचेज नहीं आएंगी और उसी पे फूल लगेंगे। जैसे देखिए ये है, ये अभी ओपनिंग है, ये वाला फूल पुराना हो गया है। अब जब तक हम इसको काटेंगे नहीं तब तक नीचे से नई ब्रांचेज नहीं आएंगी और उसमें फूल नहीं आएंगे। तो होता यही है कि जब इसमें ये लगे रह जाते हैं तो इसमें नए फूल आते ही नहीं हैं, क्योंकि हमेशा गुलाब में नई ब्रांच पे नए फूल लगते हैं। इस वाले प्लांट में भी देखिए फ्रेंड, ये सारे फूल पुराने हो चुके हैं। अब जब हम इसको हटाएंगे तो नीचे से दो या तीन ब्रांचेज आएंगी और उसमें ही फूल अच्छे अच्छे आएंगे। और ये अगर हम नहीं हटाते हैं तो उसमें कोई फूल ही नहीं आएगा। तो ये जो ट्रिमिंग है या प्रुनिंग है, लाइट प्रुनिंग, ये पूरे साल लगभग चलती रहती है। और इस तरह से देखिए इसकी जब पत्तियां निकल जाती हैं तो इसमें बीज बनने लगते हैं, जिससे कि इसके नीचे देखिए कोई ब्रांच नहीं आई हुई है। और जब तक हम इसे कट नहीं करेंगे तो ये नई, इसमें नए फूल नहीं आएंगे। प्रुनिंग करने में फ्रेंड कभी आप घबराएं नहीं, और प्रुनिंग करने से बहुत लाभ होते हैं। बहुत सारी मल्टीपल ब्रांचेज आती हैं हमारे प्लांट पे। हाँ, कभी-कभी होता है कि हम आ, मिट्टी अगर हमारे प्लांट की अगर अच्छी नहीं है तो डाई बैक की समस्या आने लगती है। तो डाई बैक का प्रुनिंग से कोई लेना देना नहीं होता है। वो मिट्टी जब गड़बड़ रहती है, यानी कि पोषण वाली मिट्टी नहीं रहती है, अच्छा न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है प्लांट को, तभी ये जो डाई बैक की समस्या है वो आती है। तो देखिए ये अभी फ्रेश प्लांट है, फूल है, इसको हम नहीं कट करेंगे। लेकिन ये वाले देखें, ये वाले पूरे ख़राब हो चुके हैं फूल। तो जब भी हम प्रुनिंग करें तो देखें ये फूल है, इस तरह का ये फूल है, और इसके नीचे की ये जो तीन पत्तियां हैं इसको भी हम कट करेंगे। और ये देखिए यहाँ भी तीन पत्तियां हैं, तो जितनी तीन पत्तियां हैं उतना ही हम, उतना हम पूरा कट कर देंगे। इसके नीचे से यहाँ से ऐसे बीच से हम कट करेंगे, और इससे क्या होगा कि बहुत जो अच्छी और हेल्दी ब्रांच आएगी। तो ये देखिए ये पूरा ये जो तीन पत्तियाँ हैं इनको मैंने कट करके अलग कर दिया है। ये देखिए तीन पत्तियाँ जितनी भी रहेंगी उसको आप हटा दें और जहाँ पांच पत्तियाँ आने लगें उन्हीं के बीच से कट करें। और ये देखिए ये ऐसे कट हो गया है। तो आ, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इस पर साफ़ लगाएं तो ही ये काम करेगा। अगर आपका प्लांट हेल्दी है तो आपको कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये केवल एक भ्रम है कि साफ़ लगाएंगे तो इसमें डाई बैक नहीं होगा, ऐसा नहीं है। डाई बैक होता है, आप साफ़ लगाएं या कुछ भी लगाएं तब होता है जब आपकी मिट्टी हेल्दी और न्यूट्रिशन वाली नहीं रहती है तो ही ड्राई बैक की समस्या आती है। अब जैसे ये है, इसको भी हम नीचे से ही कट करेंगे और इससे नीचे से हेल्दी ब्रांच आएंगी। ये देखिए ये ऐसे कट कर दिया, दो तीन पत्तियां नीचे से हम कट करते हैं तो क्या होता है कि पूरी अच्छी खासी मोटी और हेल्दी ब्रांच आती है। और ये वाली कली तो अभी बिल्कुल अच्छी है तो इसको हम नहीं कट करेंगे। और जब भी इस तरह से कैंची या प्रूनर का हम इस्तेमाल करते हैं, प्रूनर हमारा नीचे है, ये मैं टेरेस पे बना रही हूँ वीडियो। तो जब भी हम प्लांट को कट करते हैं तो ये जो है कैंची, इसको स्टेरलाइज ज़रूर कर लिया करें। और आपके पास कुछ भी नहीं है स्टेरलाइज करने के लिए तो आप क्या करें, गैस जलाएं और ऐसे आगे पीछे इसको सेंक लें। जब ये ये पूरी तरह से स्टेरलाइज हो जाएगा और फिर ठंडा करके आप जहाँ चाहें वहाँ कटिंग कर सकते हैं। तो ये भी देखिए फूल कोई बहुत अच्छे नहीं है तो इसको भी मैं कट ही कर दूँगी। थोड़ा सा नीचे से कट करते हैं, जैसे ये जो दो तीन पत्तियाँ हैं, जैसे एक दो तीन, ये तीन पत्ती है तो हम इसको इसके नीचे से कट करेंगे। और एक दो तीन चार, ये चार पत्तियां हैं तो ऐसे इसी के बीच से मैं कट कर दूंगी। तो क्या है कि यहाँ से दो ब्रांच आएंगी और उस पर दो तरह दो फूल खिलेंगे। तो इस तरह से हमारा प्लांट बुशी भी होता है और प्रुनिंग का बहुत महत्व होता है इस तरह के गुलाब के पौधे में। और प्रुनिंग का ही नतीजा है देखिए कि इतने सुंदर सुंदर फूल आए हुए हैं। अब हम इस प्लांट की प्रुनिंग थोड़ी करते हैं। ये देखिए जैसे ये है ना, इसको भी हम ऐसे नीचे से कट करेंगे। ये जितने भी अनइवन से दिखें आपको, बिल्कुल उन्हें कट करने में आप डरे नहीं। इसे भी मैं कट ही कर देती हूँ। बहुत जितने भी पुराने फूल हैं फटाफट उनको कट करते रहिए, नए नए फूल आते रहेंगे। और जो लोग बहुत एक्सपर्ट होते हैं वो क्या करते हैं ना, एक साथ प्रुनिंग करते हैं। तो जब एक साथ प्रुनिंग करते हैं तो एक साथ फूल भी आते हैं। तो जितने भी अनइवन से आपको दिखें वो सब कुछ कट कर दें। अब इससे क्या होगा कि जो भी ब्रांच नहीं आएगी उसमें हेल्दी पत्ते आएंगे, डिजीज़ कम लगेगी और फूल भी अच्छे आएंगे। तो इस तरह से ही आप प्रुनिंग कर सकते हैं। और इसी तरह से ये जो नए जो नए पौधे मैंने मंगाए हैं, देखिए इसमें भी थोड़ी थोड़ी फ्लावरिंग हो रही है। और जब ये फूल पुराने हो जाए फटाफट से कट कर दें।
ये देखिए, ये सारे ही पुष्पांजलि से मंगाए हुए पौधे हैं। इसमें भी देखिए एक आध में फूल आ गए हैं। तो जैसे ये फूल आ गया है, सूख गया है, इससे पहले ही मुझे कट कर देना चाहिए था। ये हम थोड़ा सा नीचे से ही इसको कट करेंगे ताकि इसमें जो नई ब्रांचेज हैं उसमें फटाफट से, ये देखिए सब में कलियाँ लग गई हैं। ये देखिए, ये सब में कलियाँ आ गई हैं। तो मिट्टी हमें हेल्दी बनानी चाहिए, उसका ज़रूर ध्यान रखें। ये देखिए फ्रेंड, ये ये केवल एक से दो प्लांट में मैंने इतनी कर, कटिंग कर दी है और अभी और भी करनी बाकी है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, कटिंग करने के बाद ये प्लांट में जितने भी ये इस तरह से अनइवन से वीड उगाई है, इसको हम निकाल लेंगे और थोड़ी सी प्लांट में गुड़ाई भी करेंगे, अच्छी सी गुड़ाई करेंगे। और इसमें fertilizer क्या देंगे वो भी मैं दिखाती हूँ। तो हल्की सी मैं गुड़ाई कर लेती हूँ। और गुड़ाई के लिए ये वाला जो टूल है फ्रेंड, देखिए इसमें दांत बना हुआ है, ये मैं ले आई थी, बड़ा अच्छा है ये। इस तरह का इसमें हैंडल लगा हुआ है और बहुत पतला सा है, तो गुड़ाई में ज़्यादा दिक्कत नहीं है और कहीं भी चला जाता है। और घास तो फटाफट से निकल जाती है। ये स्पेशली घास निकालने के लिए ही मैं ले आई थी। तो बहुत पतली जगह में भी, बहुत छोटे गमले में भी इसमें गुड़ाई हो जाती है। तो गुड़ाई का भी बड़ा महत्व है। इससे क्या होता है कि मिट्टी जब ऊपर नीचे होती है तो मिट्टी भी सांस लेती है, इसमें भी हवा जाती है, वेंटिलेशन होता है, तो प्लांट के लिए जो जड़ें हैं वो भी बहुत अच्छे से सर्वाइव करती हैं। तो इस तरह से मैंने गुड़ाई कर दी। अब इसमें देखिए, ये फ्रेंड मैं सुपर मिक्स बना के रखती हूँ और इसका, इसको कैसे बनाते हैं इसे भी मैंने बताया हुआ है और लिंक मैं दे दूँगी अगर आपने अब तक नहीं देखा हो तो। तो ये देखिए, दो चम्मच में, चूँकि बड़ा प्लांट है तो दो चम्मच मैं इसमें दे दूँगी। छः महीने से ऊपर का प्लांट है आपका तो आप दे सकते हैं दो चम्मच। ये बहुत छोटा सा चम्मच है, टीस्पून है, तो दो, दो चम्मच आप दे सकते हैं बिल्कुल आराम से और उसमें फ्लावरिंग अच्छी होगी। और इस तरह के जो छोटे प्लांट हैं इसमें आप एक चम्मच ही दें। तो इस तरह से जितने भी छोटे, जितने भी गुलाब के फूल सूख रहे हैं सबकी ट्रिमिंग हम करेंगे और हल्की गुड़ाई करेंगे, उसमें थोड़ा fertilizer देंगे और फिर आप देखिए कि कितने ज़बरदस्त फूल आते हैं। तो फ्रेंड, ये था गुलाब के लिए लाइट प्रुनिंग कैसे करते हैं और क्या-क्या सावधानियां बरतते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नमस्ते फ्रेंड्स।